Manoj sir का sir।
Thank you very much. आपने <laughs> भारत माता की। बैठ जाइए। आप लोगों का जो जोश है वैसा लगता है बहुत सारे ट्रांसफार्मर एक ही जगह जोड़ दिए गए हैं। <laughs> मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली समझता हूँ, समझ रहा हूँ कि आज जब इस संस्था का जो All India Direct Selling Entity Association almost पहली बार जब ये कार्यक्रम कर रहा है तो मैं यहाँ उपस्थित हूँ, ये मेरा सौभाग्य है। और यहाँ पे मंच पे उन पांच कंपनियों का जिनका आज एसोसिएशन है, मुख्य रूप से पांच कंपनियां हैं, A W P L, Happy Health India, Shopnet India, Darju nine और रोब इंडिया। इनके सभी सदस्यों को और मंच पे बैठे हुए इन कंपनियों के हेड भी यहाँ बैठे हुए हैं, उनके साथ साथ श्रीमान Hem pande जी यहाँ उपस्थित है, A W P L के हेड Sanjeev kumar जी और एच एच I के हेड हैं रेस्पेक्टेड अरोड़ा साहब का पूरा नाम क्या लिखे हैं, पवनदीप अरोड़ा जी, पवनदीप जी। दारजू नाइन के हेड हैं जितेंद्र डागर जी और Surendra vats जी यहाँ उपस्थित हैं। शॉपनेट के हेड हैं अरविंद अत्री जी और रोब इंडिया के हेड हैं संजीव जी।
और ये सारी संस्थाएं आज अगर देश में अपनी पहचान बनाए हुए है, आत्मनिर्भरता की कहानी लिख रही हैं, तो इसमें जिनका सबसे बड़ा रोल होता है वो उनके अलग अलग अधिकारी, अलग अलग सदस्य। आप सभी को मैं अभिनंदन करता हूं, प्रणाम करता हूं, नमस्कार करता हूं। मुझे भी ये बात जानकारी में है कि ये Direct selling एंटिटी को लेकर के इस एसोसिएशन के लिए बहुत सारी गाइडलाइन नहीं थी, इसके कारण बहुत प्रॉब्लम होती रही होगी। जब कोई गाइडलाइन ही नहीं है तो फिर कितनी समस्याएं हो सकती हैं, ये कहने की बात नहीं है। और ये तब हुआ जब Manoj tiwari भी सांसद बन गया था, तो ये तो बहुत अच्छी बात है हमारे हिस्से में भी। और सबसे अच्छी बात यह है कि तब इसके मंत्री रामविलास पासवान जी थे और मैं उस संस्था का एक सांसद के रूप में जो उसकी कमेटीज होती है, मैं उसमें सदस्य के रूप में काम देख रहा था। तो इसलिए आपने अगर प्रेम में भी बुला लिया कि नहीं Manoj tiwari को बुलाना है, तो भी मेरा लीगल संबंध भी है, इसलिए मैं यहाँ पे उपस्थित हूँ। बाकी Hem pande जी जो उस समय इसके सचिव थे और उन्होंने अपने समय में जो काम किया, आप लोग कितने अच्छे लोग हैं कि जिसने आपके लिए गाइडलाइन बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, वो उसको आप लोग याद कर रहे हैं, वो मंच पे है, ये आपका बड़प्पन है। आप सबको thanks करता हूं मैं। एक बात बहुत अच्छी कही अभी हमारे उद्घोषक महोदय ने कि जब कोई भी नियम बनता है तो उसके उसका दुरुपयोग करने वाले भी बहुत लोग हो जाते हैं। अब जैसे मैं एक राजनीतिक दल में हूं तो राजनीतिक दल बहुत हैं, तो बहुतों ने न्याय नहीं किया जनता के साथ, वरना जिसको लगातार पंद्रह साल शासन करने को मिल जाए और उसकी नीयत में कोई खोट न हो तो क्या जनता कैसे उसको हटाती है। तो जैसे अलग अलग राज, इसमें दोष नियम का नहीं है, इसमें दोष जो Direct selling एंटिटी का नहीं है, इसमें दोष तो उन लोगों का हो सकता है जिनकी सोच में गड़बड़ी थी। बट आज मैं देख रहा हूं, मैं एक बार तो A W P L ने मुझे एक दिन इंदिरा गांधी स्टेडियम में बुलाया था, तो मैं सच बताऊं, मैं सोचा यार ये, मैंने पूछा ये सब लोग आपके, बोले सब आत्मनिर्भर हैं, <laughs> सभी अपनी अपनी जगह पे आत्मनिर्भर हैं। और फिर मैं कई ऐसे लोगों से मिल रहा हूं जो लोग अपना एक्सपीरियंस बताते हैं, और बड़ी समानता है Direct selling एंटिटी में और हमारे काम में। देखो, हम लोग भी Direct selling में ही हैं। <laughs> आप देखिए, हमें अपनी पार्टी के बारे में अपनी जब भी बात करते हैं तो हमें तो एक व्यक्ति जब दबाएगा ना तो सही जगह दबाए तभी हमारा काम चलने वाला है। तो हम इस चीज को समझ सकते हैं। अब अगर हमने गलत ढंग से उसको बेवकूफ बना के दबवा दिया तो फिर कल गाली देगा। अगर हमने उसको सही वायदा किया और सही ढंग से उसको उसको डिलीवर किया तो फिर उसके घरों में, उसके ड्राइंग रूम में हमारी आपकी तस्वीर लग सकती है कि इस संस्था ने इसका मैंने उपयोग किया, अच्छा पाया। तो आपकी प्रगति भी अच्छी है, आपके ऊपर लोगों का विश्वास भी बढ़ रहा है। और अब धीरे धीरे देखिए ना, सब कुछ होम डिलीवरी तक आते जा रहा है। उसी का दूसरा हिस्सा है ना कि आपको अपने गांव में बैठ के, आपको अपने मोहल्ले में बैठ के बेस्ट से बेस्ट चीज मिल जाए, वहीं के लोग समझा दें। नहीं तो एक समय था जबकि मैं, मेरा मूल गांव जो है वो बिहार में है, तो मेरे गांव से जो नजदीक का मार्केट होता था वो बनारस होता था। कितना दूर था हमारे गांव से? पचहत्तर किलोमीटर। हमारा गांव बिहार में और वाराणसी यूपी में। लेकिन हमें नहीं लगा कि बीच में कोई बॉर्डर है। हम लोग जब भी कोई त्योहार आता था, घर में फंक्शन होता था, तो हमें सामान खरीदने के लिए बनारस जाना पड़ता था। और मुझे याद है, मैं अपनी माँ के साथ, मैं अपने भैया के साथ कितना जगह घूमते थे, ये कहाँ मिलेगा, इसमें अच्छी से अच्छी चीज कहाँ मिलेगी। अब तो हमें बहुत सारे लोग हमें बता के जाते हैं कि ये अच्छी चीज है, और उसके कारण क्या हुआ, जो लाभ एक संस्था को, एक कंपनी को, कुछ लोगों को होता था, वही लाभ अब इतने ज्यादा संख्या में लोगों को होने लगा। इस व्यवस्था को हम केवल एक्सीडेंटली नहीं गाइडलाइन बनाए हैं, हमारी नियत है, हमारे सरकार की नियत है कि हम अच्छे तरह से इसको सपोर्ट करें। और बाकी तो जिंदगी के हर रास्ते में ईमानदारी की जरूरत पड़ेगी।
ऑनेस्टी, स्पष्टवादिता, ठगने रहना, ये तो तमाम आएगा ही। तो इस नाते आप सबको मैं बहुत धन्यवाद करता हूं और मुझे इस बात से खुशी होती है, जैसे मैं पांच लोगों में थोड़ा A W P L से बीच बीच में ज़्यादा <laughs> तो बाद में एच एच I से भी हो जाऊंगा बाद में। <laughs> वो अभी तो मुलाकात शुरू हुई है ना, फिर मैं वो दर्जू से भी हो जाऊंगा, फिर टॉपनेट से भी हो जाऊंगा, रोब इंडिया से भी हो जाऊंगा। लेकिन मैं देख रहा हूं कि एक एक लोग जो सदस्य है ना, वो भी इतना समृद्ध।